चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें और जुड़ जाइए हमारे IT Guru एजुकेशन की दुनिया से। So welcome back friends to the IT Guru, myself Shivam. और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात करने वाले हैं कि हम दोस्तों आधार कार्ड को डाउनलोड कैसे करें, यानी दोस्तों की जो आधार होता है उसकी हम इलेक्ट्रॉनिक कॉपी जैसे e आधार उसको हम कैसे ऑनलाइन डाउनलोड करें और कैसे हम उसको दोस्तों पीडीएफ में सेव करके रख सकते हैं अपने मोबाइल या हम अपने कंप्यूटर्स में। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें UIDAI की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है और ऑफिशियल वेबसाइट के जाने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पे एक गेट आधार का एक ऑप्शन मिलेगा। इस गेट आधार के जस्ट नीचे आपको मिलेगा locate enrolment centre, check Aadhaar status, जो कि मैंने पिछली वीडियो में बताया है दोस्तों कि ये दोनों ऑप्शन कैसे वर्क करते हैं। और उसके बाद है दोस्तों डाउनलोड आधार का। सिंपली आपको इस डाउनलोड आधार पे दोस्तों करना है क्लिक और आपका जो नेक्स्ट टैब है वो ओपन होके आ जाएगा। ठीक है, तो नेक्स्ट टैब जब आपका ओपन होके आएगा तो उसमें भी आपको ऑप्शंस मिलेंगे। यहाँ पे दोस्तों ये जो डाउनलोड आधार है इसके अंदर हम आधार को कैसे डाउनलोड करेंगे इस बारे में पूरी प्रोसेस हम देखेंगे। ठीक है, और ये दोस्तों जो आधार आपकी डाउनलोड होगी ये इलेक्ट्रॉनिक कॉपी में होगी, यानी एक पीडीएफ फॉर्मेट में एक डॉक्यूमेंट्स के रूप में एक फाइल आपके कंप्यूटर में डाउनलोड होगी और उसमें दोस्तों आपका स्टोर होगा आधार नंबर इलेक्ट्रॉनिक वे में। तो यहाँ पे देखिए आधार नंबर से आप डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं, इनरोलमेंट आईडी से सर्च करते हैं, वर्चुअल आईडी से सर्च कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले बात कर लेता हूँ दोस्तों आधार नंबर का। ठीक है, तो आधार नंबर आप यहाँ पे डायरेक्ट डालिए। ठीक है, आप यहाँ पे अपना डायरेक्ट आधार नंबर डालिए, जैसे कि मैं आपको एक डाल के बता दे रहा हूँ कैसे निकालना है। आपको नंबर्स इनपुट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा, I want a masked Aadhaar. अगर आप मास्क आधार पे क्लिक करते हैं तो आपका जो आधार नंबर है आपके इलेक्ट्रॉनिक कॉपी के आधार में हिडन होगा, यानी वहाँ पे आपका आधार नंबर नहीं दिखाई देगा, सिर्फ आपके लास्ट डिजिट के जो आधार नंबर्स हैं वो 4 डिजिट आपको दिखाई देंगे और यहाँ पे वर्चुअल आईडी भी आपको दी जाएगी। ठीक है, तो आप ये ऐसे ओके करके अगर आपको चाहिए कि आप एक मास्क आधार चाहते हैं तो आप इसको चेक कर सकते हैं। अगर आप नहीं चाहते कि मेरा जो नंबर है वो हाइड होके आए तो इसको मास्क मत करिए। उसके बाद आप कैप्चा वेरिफिकेशन है, तो कैप्चा वेरिफिकेशन में आपको यही कैप्चा इनपुट करना है। तो यहाँ पे मैं इनपुट कर और इनपुट करने के बाद हमें क्या करना है, सिंपली सेंड ओटीपी करना है। ठीक है, तो हमें सेंड ओटीपी करेंगे और यहाँ पे जो ओटीपी है दोस्तों वो सेंड हो चुकी है हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे। ठीक है, यानी आधार इनरोलमेंट करवाने के समय, ठीक है, जब हम नया आधार अपना इनरोल करवाने किसी आधार सेंटर पे जाते हैं तो वहाँ पे दोस्तों जो मोबाइल नंबर हमने अपने आधार में इनरोलमेंट के समय दिया होगा वो नंबर आपका रजिस्टर्ड हो जाएगा। ठीक है, तो उस रजिस्टर्ड नंबर पे आपकी एक ओटीपी जाएगी, उसी ओटीपी को आपको इनपुट करना है। ये 6 डिजिट की ओटीपी होगी। ठीक, तो तो आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों आपके मोबाइल में एक ऐसा ओटीपी आएगा जिसमें आपका दोस्तों सिक्स डिजिट का एक नंबर होगा जो कि वन टाइम पासवर्ड होगा और वो सिर्फ 10 मिनट के लिए वैलिड होगा, यानी 10 मिनट के अंदर आपको इस सिक्स डिजिट के कोड को यूज़ करना है, अदरवाइज वो एक्सपायर हो जाएगा। उसके बाद आपको फिर एक रीसेंड करना पड़ेगा, यानी आपको फिर से एक ओटीपी भेजनी पड़ेगी, वो भी 10 मिनट तक ही वैलिड रहेगी, उसके बाद ही ये आगे बढ़ेगा। तो इसको, इस ओटीपी को हमें इनपुट करना है अपने इस इंटर ओटीपी वाले पैनल में। तो यहाँ पे हम इनपुट कर देते हैं, ठीक है। और इनपुट करने के बाद हमें यहाँ पे कुछ सर्वेज मांग रहा है, ठीक है। अगर आपको ये इंटरेस्टेड है फिल करने में तो आप कर दीजिए, वैसे भी आपको करना ही करना पड़ेगा। जब जब ये आपको सर्वेज अगर फिल करने के लिए कह रहा है यूडीआई की वेबसाइट, तो आपको ये सर्वे तो कंप्लीट करने ही करने हैं। तो आप यहाँ पे, तो यहाँ पे कह रहा है दोस्तों, did you know that you can order reprint of Aadhaar letter from UIDAI website, यानी यहाँ पे कह रहा है दोस्तों कि क्या आप जानते हैं कि आप अपने आधार के लेटर को आप यूडीआई की वेबसाइट से रीप्रिंट करवा सकते हैं। तो यस मैं जानता हूं, तो मैं यहाँ पे ओके कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे यही दे रहा है कि आपका जो आधार रीप्रिंट वाला है ऑप्शन वो कितने दिन में आपका पहुँच गया, ठीक है, घर पे। तो यहाँ पे आप लगा दीजिए कि विद इन फाइव वर्किंग डेज में आपका जो आधार है वो बाई पोस्ट आपके घर पहुँच गया। उसके बाद आप वेरीफाई एंड डाउनलोड पे क्लिक करें, ठीक है। और क्लिक होने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो आपका आधार है वो नीचे आपके ब्राउज़र में डाउनलोड होने लगेगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों आपकी जो पीडीएफ फाइल है वो पूरी तरीके से डाउनलोड हो गया, यानी आपका जो आधार है वो डाउनलोड हो गया है। सिंपली हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम आ, अपने आ, किसी एडोब रीडर में ओपन कर सकते हैं इसको, किसी भी पीडीएफ रीडर में हम ये फाइल ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों जब आप फर्स्ट टाइम इसको डाउनलोड करने के बाद ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपसे पासवर्ड पूछा जाएगा। अब ये पासवर्ड दोस्तों होगा क्या, ठीक है। शुरू में दोस्तों जो आपका फोर डिजिट का नेम है वो यहाँ पे इनपुट करना है, ठीक है, यानी चार अल्फ़ाबेट्स जो हैं आपके नेम के शुरू के, ठीक है, वो आपको इनपुट करना है, ठीक है। जैसे आपका सपोज कि अगर आप रमेश का नाम ले रहे हैं तो यहाँ पे रमेश जो है इसमें रमेश आर ए एम ई, ठीक है, ये फोर लेटर जो है आपको कैपिटल लेटर में यहाँ पे इनपुट करने हैं। फिर यानी अगर वो 2000 में उसकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो 2000 है तो यहाँ पे हम 2000 इनपुट करेंगे, और ठीक है, तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ इसका, और यहाँ पे मैं ईयर डाल देता हूँ, और नाउ देख सकते हैं दोस्तों हमारा आधार जो है वो पूरी तरीके से ओपन हो गया है, ठीक है। आप ऐसे ही आधार को डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों। ये तो हो गया दोस्तों प्रोसेस कि आप आधार को अपने आधार कार्ड से कैसे डाउनलोड करेंगे, ठीक। सेम वे में हम चलते हैं कि दूसरे ऑप्शन के बारे में बात कर लेते हैं।
यहाँ पे जब आप बैक आएंगे तो यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आपको मिलता है इनरोलमेंट आईडी का। अब ये इनरोलमेंट आईडी क्या होती है दोस्तों, जब आप आधार बनवाने जाते हैं, यानी फर्स्ट टाइम आप जब इनरोल करवाने जाते हैं आधार को, तो जब आप आधार सेंटर पे विजिट करते हैं वहाँ पे पूरी इंटायर जो प्रोसेस होती है आधार की वो कंप्लीट हो जाती है। उसके बाद दोस्तों जो आधार इनरोलमेंट ऑपरेटर है वो आपको एक स्लिप प्रोवाइड करता है जो कि एक्नॉलेजमेंट स्लिप नाम से होता है। और वो जो स्लिप होती है दोस्तों उसमें दोस्तों आपका इनरोलमेंट आईडी यानी आपके जो सारे डिटेल्स हैं, बायोमेट्रिक डिटेल्स और जो जितने भी डिटेल्स हैं उस एक एक्नॉलेजमेंट स्लिप में होता है। और वहाँ पे आपको जो चौदह डिजिट का जो इनरोलमेंट आईडी है वो आपको मिलता है, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों आपको वो चौदह डिजिट का इनरोलमेंट आईडी इनपुट करना है। यहाँ डेट एंड टाइम आपको लास्ट में दिया जाता है, ठीक है, जब आपने इनरोल करवाया होता है तो यहाँ पे वो डेट टाइम आपको यहाँ पे इनपुट करनी होती है, ठीक है। और उसके बाद इनपुट करने के बाद हमें कैप्चा डालना है और सीधे आगे जो प्रोसेस होगा वो सेम ही होगा जैसे कि मोबाइल में ओटीपी आएगा, आपको उसको इंटर करना है। ठीक वैसे दोस्तों यहाँ पे वर्चुअल आईडी काम करती है। वर्चुअल आईडी जो होती है दोस्तों वो आपका जो आधार जब जनरेट होकर आपके घर आता है उसके जस्ट नीचे आपको एक वी आई डी करके एक नंबर दिया जाता है, ठीक है। और दोस्तों ये जो वी आई डी संख्या होती है दोस्तों ये 16 डिजिट की होती है। तो इस डिजिट को भी आप इनपुट करके और आप सीधे आधार डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कैप्चा डालना है, सेंड ओटीपी करनी है, मोबाइल पे ओटीपी आएगा और उसके बाद आप आधार अपना इलेक्ट्रॉनिक वे में डाउनलोड कर सकते हैं। आई होप दोस्तों कि ये वीडियो आई होगी आपको पसंद और आधार kaise download kare इस बारे में पूरी जानकारी मिल गई होगी। तो प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आई हो तो कर दें हमारे चैनल को Subscribe, इस वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि मैं आपके लिए रोज़ ऐसे videos ले आता रहता हूँ।